हमारे देश के पचासवें Chief Justice of India का जलवा ही कुछ अलग है। जहां कई लोग उनके काम की सराहना करते हैं, वहीं उन्हें कई बैकलैश भी मिलता है। पर इन सब की परवाह किए बिना Chief Justice of India D Y Chandrachud अपने काम और लोगों के प्रति पूरी श्रद्धा दिखाते हैं। जहां एक ओर उन्होंने Supreme COurt में एक बहुत ही पुराने मामले में नाइन जज बेंच की हियरिंग शुरू की है, वहीं दूसरी ओर उन्होंने एक जजमेंट को पलट भी दिया है जिसे हमने अपने एक पिछले वीडियो में कवर किया है। दो हज़ार चौबीस नवंबर में रिटायरमेंट से पहले तक सीजेआई चाहते हैं कि उनका सपना जुडिशरी को सुधारने का और उसे सबसे अव्वल पोजीशन में लाने का पूरा हो जाए और इसके लिए वे दिन भर मेहनत भी करते हैं। आपको ये बात तो ध्यान होगी भी कि सीजेआई ने हमेशा से राइट टू प्राइवेसी के फेवर में बोला है और आप सोच रहे होंगे कि हम इसकी बात अचानक से क्यों कर रहे हैं, तो आपको बता दें कि इससे जुड़ा एक ऐसा पेचीदा केस आया कि सीजेआई चंद्रचूड़ खुद पिटिशनर को बोलने पर मजबूर हो गए कि भला ये कैसा केस है। और आप समझ रहे हैं कि आप बोलना क्या चाह रहे हैं। असल में मामले की शुरुआत होती है आए दिन एमपीज और एमएलए से, जहां आए दिन हम सभी जानते हैं कि मिनिस्टर्स हमारे देश के पॉलिसीज में एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं, पर वहीं कुछ लोगों का ये मानना है कि यही एमपीज और एमएलएज पावर में आकर खुद को भगवान समझने लगते हैं और मनमानी करते हैं, और कि ये मिनिस्टर्स ऐसी मनमानी ना करे तो एक petitioner doctor Surendra Nath Kundra Supreme Court के सामने ये प्ली लेकर पहुंचे कि इन सारे एमपीज और एमएलएज के सारे मूवमेंट्स पर twenty four into seven digitally नजर रखनी चाहिए ताकि वे कोई भी गलत काम ना कर सके। ये प्ली सुनकर Supreme COurt की बेंच, जिसमें Chief Justice of India D Y Chandrachud के अलावा जस्टिस जे बी परदीवाला और मनोज मिश्रा मौजूद थे, बेहद चौंक गए। सीजेआई तो हियरिंग के शुरुआत में ही गुस्सा हो गए कि भला ये कैसी प्ली है, और यहाँ तक पिटिशनर को कह दिया कि वे ऐसी प्ली के लिए उन पे फाइन लगा देंगे क्योंकि इससे कोर्ट का वक्त जाया हुआ है। पांच लाख का फाइन लगाने की बात बोलते हुए सीजेआई ने आगे ये भी कहा कि ये कोर्ट का ईगो नहीं है, पर असल में पिटिशनर ने वाकई पब्लिक का वक्त जाया किया है। And stated, I'll put you on guard because at the end of it, it is public time. We will direct you to deposit costs and tell you in advance the cost will be five lakh for pursuing this proceeding and it will be executed as arrears of land revenue if we dismiss the petition. This is public time. This is not our ego. यहाँ चुप नहीं होते हुए सीजेआई ने प्ली के रिस्पेक्ट में कहा भी कि भला ऐसे कैसे एमपीज या एमएलएज की चौबीस घंटे निगरानी रखी जा सकती है, क्या उनके पैर में चिप लगाकर, और ऐसे में राइट टू प्राइवेसी कहाँ जाएगी। यही बात समझाते हुए सीजेआई ने कहा, What is this writ petition under Article thirty-two? We cannot put some chips on their legs or hands to monitor what they do. How can we digitally monitor? There is something called the right to privacy also. आपको लगेगा कि ये मामला यहाँ खत्म हो जाता है, पर आप नेक्स्ट जो पिटिशनर के मुंह से निकला सुनकर चौंक जाएंगे। उन्होंने कहा कि वे Supreme COurt बेंच को इस बात के लिए जरूर मनाएंगे और आगे यहाँ तक भी कह दिया कि सिटीजन्स को ही लॉज बनाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी मिलनी चाहिए, इसलिए क्योंकि ये एमपीज और एमएलएज तो पूरे के पूरे करप्ट होते हैं। पिटिशनर की ये बात सुनकर सीजेआई का सर घूम गया और वो मजबूर हो गए पूछने पर कि भला ऐसे कैसे हो सकता है। कल को तो आप कह दोगे कि कोर्ट्स की भी कोई जरूरत नहीं है, न्याय हम खुद के ही हाथ में ले सकते हैं। And stated, how will individual citizens make laws? In no democratic country individual citizens make laws. Laws have to be moved and passed in the parliament for the legislature by the elected representatives of the people. Then people will start saying, why do you require this judges? We will do justice on the streets. We find somebody pickpocketing, according to us he should be killed. We do not want that to happen, right? Therefore, हालांकि इन सब के बावजूद भी पिटिशनर शांत नहीं बैठा और बी आर अंबेडकर के कुछ लाइंस को कोर्ट के सामने पेश करते हुए बोला, it is not enough to be electors only, it is necessary to be law makers, otherwise those who will become law makers will become masters of those who can only be electors. Petitioner ने आगे Supreme Court बेंच को ये भी कहा कि सारे एमपीज और एमएलएज सबके ऊपर सीसीटीवी कैमरा से निगरानी रखी जा सकती है और जिसका डायरेक्ट फीड सिटीजन्स के पास जाएगा। ये सुनकर तो सीजेआई आग बबूला हो गए और फटकारते हुए कहा, you realise the gravity of what you are arguing. M Ps, M L As also have private lives at home, they are with their families. हालांकि पिटिशनर ने अंत तक हार नहीं मानी और यहाँ तक भी कहा कि जिन्हें अपनी प्राइवेसी की इतनी पड़ी है उन्हें ऐसे जॉब्स के लिए अप्लाई ही नहीं करना चाहिए। और ये भी पॉइंट आउट करते हुए कहा that there are also certain articles in the constitution which go against the basic structure. लेकिन इन सभी बातों से Supreme Court बेंच बिल्कुल भी इम्प्रेस नहीं दिखी और अंत में इस प्ली को डिसमिस कर दिया। एक चीज जो Supreme Court ने नहीं की वो ये थी कि उन्होंने कोई भी फाइन इम्पोज नहीं किया और इसी के साथ ये मामला समाप्त हुआ। आपको बता दें कि पिटिशनर ने Supreme Court बेंच को समझाने के लिए कहा भी कि after being elected as an M P M L A under the People's Representation Act nineteen fifty one, such person start behaving as if they are here to rule on the people. They behave as if they are the masters. हालांकि सीजेआई इस व्यू पॉइंट से तो बिल्कुल भी खुश नहीं दिखे और कहा कि ये बस कुछ लोगों का ओपिनियन है और जनरल थॉट नहीं। इस मामले में आपकी क्या राय है, do let us know in the comment section. And till then keep following Law Chakra.